Hallelujah, praise the Lord. सबको प्यार भरी जय मसीह की। परमेश्वर की हजूरी में आप सबका स्वागत है। मेरे मन में खुदावंद ने डाला कि मैं आपसे कुछ समय के लिए बात करूं। कल आप सबको पता है कि ला, कल लास्ट सातवां संडे है Anointing oil meeting, जो हर संडे आपके ऊपर ले हैंड हो रहा है। आपने देखा है कि पिछले प्रार्थना सभाओं में खुदाबंद ने अपना जलाल दिखाया अपने लोगों को, और लोग बहुत सारे लोग चंगे हुए, बेस्ट हुए, बीमारियां गई, लाचारियां गई, दुष्ट आत्माएं गई। जब जब आप एक मन होके उस खुदा को पुकारोगे तो खुदावंद आपकी आवाज़ को हमेशा सुनेगा। वो आज भी ढूंढता है अच्छे प्रस्तारों को जो उसकी रूह सच्चाई से उसकी आराधना और उसकी प्रार्थना करते हैं। तो मैं आपको एक वर्ड आपको मैं देना चाहता हूँ। खुदा का वचन कहता है कि तुम मुझे चुनने वाला नहीं है, परंतु मैं तुम्हें चुनने वाला हूँ। हम खुदा का चुनाव नहीं करते, खुदाबंद हमारा चुनाव करता है, ताकि हम ठहराए जाएं, बड़े-बड़े फल लेके आए, लेके आने वाले बने। तो इस वचन में हमें, जैसे वचन में बोला गया है कि ना, परंतु तूने मुझे नहीं चुना, मैंने तुम्हें चुना है, तुम्हें ठहराया है ताकि तुम फल लेके आओ। तो फल लाने का मतलब ये नहीं कि हाँ हम अपने जीवन में बस अपने बच्चों में फल लाते रहें, अपने घर की चीज़ें बनाते रहें, बस ये चीज़ों का फल नहीं होता है। फल होते हैं आत्मिक फल। खुदा का वचन कहता है कि तुम आत्मा के फलों से तुम पहचाने जाओगे। तुम्हारे अंदर कौन से आत्मा के फल हैं और उन फलों के द्वारा तुम पहचाने जाओगे। अगर तुम्हारे अंदर आत्मा के फल होंगे तो आप दूर से पहचाने जाओगे। लोग आपको मिलने के लिए तरसेंगे, लोग आपके, आपसे एक फ़ोन पे बात करने के लिए तरसेंगे, क्योंकि जिनके पास आत्मा के फल हैं वो खुदा की ओर से चुने गए हैं। पर परमेश्वर ने बोला है ना कि तू मुझे चुनने वाला नहीं है, मैं तुम्हें चुनने वाला हूं। इसका मतलब खुदाबंद ने हमारा चुनाव किया है। वो हमें बेहतर जानता है, उससे बेहतर हमें कोई नहीं जान सकता, ना माँ हमारा बाप, ना माँ, ना भाई, ना बहन, ना दोस्त, ना रिश्तेदार। अकेला परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह वही हमारे मन को जांचता है, परखता है और हम, और हमें वो देता है जो हमने कभी सोचा नहीं होता।
मैं ये बातें इसलिए आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि खुदावंद ने मेरे मन में डाला कि मैं आपके साथ कुछ बातें शेयर करूँ। मैं इसलिए ये आपसे बात कर रहा हूँ कि खुदावंद ने मेरे मन में डाला कि तुम चुने गए हो लोग हो, तुम तुम ऐसे वैसे नहीं हो, तुम नॉर्मल नहीं हो, तुम एक एक अलग रीति से तुम चुने गए लोग हो, तुम ठहराए गए हो, तुम मेरे धर्मी वंश हो। आपको पता है खुदावंद ने हमें इतना मसा दिया है, इतना इतनी ग्रेस हमें दी है कि हम लोगों को छुड़ा सकें, उन दुष्ट आत्माओं को जकड़ों से छुड़ा सकें, बीमारियों से छुड़ा सकें। इतना मसा खुदावंद ने आप लोगों को दिया है। तो ये फल आपके अंदर तभी बना रहेगा जब आप आत्मिक संगति में एक हो जाओगे। आत्मिक संगति, परमेश्वर की हजूरी, उसके वचन को सुनना, आराधना करना, प्रार्थना करना, उस वचनों के ऊपर चलना जो खुदावंद ने हमारे जीवन के लिए ठहराया है। एक बात का ध्यान रखना, जब जब आप परमेश्वर की पवित्र हजूरी में, जीवित हजूरी में आएँगे, आपका जीवन कभी सेम ही रहेगा। आपकी लाइफ सेम ही रहेगी, आपका आत्मिक जीवन सेम ही रहेगा, आपकी फिजिकल लाइफ सेम ही रहेगी। आप चेंज होगे खुदावंद के नाम में से, यीशु के नाम से आप चेंज होंगे। ये श्योरिटी है, ये श्योर है, ये सच्चाई है। तो मैं आपको इनवाइट करता हूँ खुदावंद की बिग बिग हजूरी में, बिग प्रेजेंस में, और आप देखोगे खुदावंद का जलाल उतरता हुआ। आप अपनी आत्मा में देखेंगे, अपने आँखों से देखेंगे अद्भुत काम होते हुए खुदावंद के, क्योंकि खुदावंद हमारे साथ है। उसकी दाहिने हाथ की दया हमारे सरों के ऊपर है, उसका मसा हमारे जीवन में है, उसके एंजल हमारे इर्द गिर्द हैं। और ये मुझे विश्वास है कि आप लोग अपने रिश्तेदारों को, अपने लोगों को जरूर लेके आओगे इस खुदा की पवित्र हजूरी में, क्योंकि आप देखने वाले हो खुदावंद का जलाल उतरता हुआ। आपको पता है मैं बहुत कम आता हूँ ऐसे वीडियो में, तो परमेश्वर मेरे मन में डाला कि मैं आपके साथ कुछ बातें शेयर करूँ। ये वर्ड जो आपको दिया है कि आप चुने गए हो, आप ठहराए गए हो, आप फल लाने के लिए ठहराए गए हो। आप नॉर्मल नहीं हो, आप आम नहीं हो, आप खास हो। खुदावंद ने हमें खास बनाया है। आपकी एक प्रार्थना, एक प्रार्थना, आपकी एक प्रार्थना लोगों के जीवन के लिए बहुत बड़ा आशीष का कारण ठहर सकती है। एक प्रार्थना।
अब आप सोचो कि आप कितने ब्लेस लोग हो, आप आप कितने ऊंचे किए गए लोग हो, कितना आपको खुदावंद ने चुना हुआ है, अपना मसा दिया हुआ है। हालेलुया। तो मैं आपको इस संडे, कल की रविवार की Anointing oil meeting और sweet meeting में आपको मैं इनवाइट करता हूँ। आपको स्वीट दिया जाएगा, स्वीट डिस्ट्रीब्यूशन होगी और Anointing Oil के साथ ले हैंड भी होगी और Anointing Oil की एक एक बॉटल आपको दी भी जाएगी ताकि आप खुदा के मसा में, उसकी हजूरी में और बढ़ने पाएँ। हालेलुया। तो मैं आपको सबको इनवाइट करता हूँ खुदाबंद की पवित्र हजूरी में। आप देखें खुदाबंद के जलाल को उतरते हुए, और जो लोग जकड़े हुए हैं, दुष्ट आत्माओं से जकड़े हुए हैं, बीमार हैं, कानों की प्रॉब्लम है, आंखों की प्रॉब्लम है, गले की प्रॉब्लम है, पेट की प्रॉब्लम है, बांझपन है, लंगड़े हैं या कैसे भी हैं, आप लेके आना उनको अपने साथ और आप देखेंगे वो आएंगे तो दुष्ट आत्माओं से जकड़े हुए और जाएंगे आज़ाद हो गए। मेरा खुदाबंद उनको आज़ाद करके भेजेगा, ऐसा मेरा विश्वास है। जो खुदाबंद ने जो मसा अपने लोगों को देता है तो वो आम नहीं देता। एक प्रार्थना आपके जीवन को चेंज कर सकती है, एक ले हैंड आपके जीवन को बदल के रख देता है। Hallelujah. God bless you all. और मुझे विश्वास है कि आप सब जन आएंगे इस sweet meeting में, इस Anointing Oil सभा में, प्रार्थना वाली सभा में, बेस्ट प्रार्थना वाली सभा में आप आएंगे और खुदाबंद आपको सेम ही रहने देगा। आपका लाइफ, आपका जीवन चेंज होने वाला है यीशु नाम में। Hallelujah. God bless you all. मैं आपको इनवाइट करता हूँ फिर से और welcome करता हूँ खुदाबंद की हजूरी में। कल मिलेंगे रात दस बजे परमेश्वर की पवित्र हजूरी में। God bless you all. सबको प्यार भरी जय मसीह की।